नमस्कार, मैं हूं गोहित कौशिक और स्वागत है आपका the hind warrior news में। फरीदाबाद के गांव जकोपुर में बूचड़खाने बनाए जाने पर ग्रामीणों ने किया जमकर विरोध। आपको बता दें, ग्रामीणों ने विरोध करते हुए कहा कि किसी भी हाल में गांव में बूचड़खाने नहीं बनने दिए जाएंगे। आइए दिखाते हैं आपको हमारी ये रिपोर्ट। तस्वीरों में दिखाई दे रहा ये नज़ारा फरीदाबाद के जकोपुर गांव का है, जहां पर ग्रामीणों ने गांव के पास बनाए जा रहे बूचड़खाने को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। ग्रामीणों का आरोप है कि मामला कोर्ट में होने के बावजूद भी अधिकारी जबरदस्ती गांव के पास बूचड़खाना बनवा रहे हैं। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि वह ब्लॉक अधिकारी से लेकर डीसी फरीदाबाद तक गुहार लगा चुके हैं, परंतु उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। साथ ही ग्रामीणों ने बताया कि मामला कोर्ट में चल रहा है और कोर्ट का फैसला 3 तारीख को आना है, परंतु अधिकारी इससे पहले ही यहां पर बूचड़खाना बनवा रहे हैं। गांव के पास बनाए जा रहे बूचड़खाने से यहां की हवा पानी खराब और दूषित हो जाएंगे। साथ ही गांव के बच्चे बीमार पड़ सकते हैं। साथ ही ग्रामीणों ने यह भी कहा, यदि कोर्ट जो फैसला देगी वह उन्हें मंजूर होगा। फिलहाल ग्रामीण बूचड़खाने का विरोध करते हुए कह रहे हैं कि किसी भी कीमत पर बूचड़खाने को नहीं बनने दिया जाएगा। वहीं मौके पर पहुंचे नगर निगम एक्शन ओपी करदम ने बताया कि यह बूचड़खाना नहीं बल्कि यह मॉडर्न स्लॉटर हाउस बनाया जा रहा है और यह काम सरकार के आदेश पर किया जा रहा है। वह बात दूसरी है कि ग्रामीण इसका विरोध कर रहे हैं, परंतु हम सरकार के आदेश पर काम कर रहे हैं। सरकार यदि हमें यहाँ से इसे हटाने के आदेश देती है तो हम इसे यहाँ से हटाकर कहीं और बनाएंगे, परंतु फिलहाल सरकार के आदेश यही हैं कि यहाँ पर मॉडर्न स्लॉटर हाउस बनाया जाए।
सर, ये जो गांव से नज़दीक बूचड़खाना बनाया जा रहा है, कुल गांव की आबादी के बिल्कुल जड़ में टीकरी खेड़ी की पंचायत की ज़मीन थी, उन्होंने हमारे गांव के नज़दीक एक बूचड़खाना दे दिया है। गांव आसपास के सभी गांव इसका विरोध कर रहे हैं, क्योंकि जहां भी बूचड़खाना आज तक सरकार ने बनाए हैं, हर जगह बदबू की और पानी की शिकायत खराब खराब होने की आती है। तो हम इस गाँव इस बूचड़खाने का बिल्कुल विरोध कर रहे हैं, चाहे किसी भी तरीके से रुके, हम हर तरीके से बूचड़खाने को विरोध में रहेंगे।
वहीं इस मौके पर गांव में भारी पुलिस बल मौजूद रहा। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।